नमस्कार। राजस्थान में विधानसभा चुनावों के बाद जब भी नई सरकार आती है तो एक परंपरा है, वो पिछली सरकार के अंतिम छः माह के कार्यकाल में जो भी प्रमुख निर्णय लिए गए हैं उनकी समीक्षा करवाती है। और इस बार बीजेपी सरकार ने भी पिछली कांग्रेस सरकार के अंतिम छः माह के निर्णयों की समीक्षा का काम शुरू किया। इसके लिए एक मंत्रिमंडलीय समिति गठित की गई, लेकिन इस समीक्षा में आम तौर पर कुछ भूमि आवंटन के केसेस, कुछ पट्टे देने के केसेस, कुछ रियायतें देने के केसेस शामिल होते हैं। इन्हीं सब के बीच में एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय उभरा, वो था पिछली सरकार द्वारा सत्रह नए जिले और तीन नए संभाग गठित करने का मामला। ये मामला इतना महत्वपूर्ण था कि उसके लिए पृथक से एक मंत्रिमंडलीय उपसमिति का गठन किया गया। डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा जी को उसका अध्यक्ष बनाया गया और इस कमेटी को सहयोग प्रदान करने के लिए एक विशेषज्ञ समिति पृथक से गठित की गई, जिसका चेयरमैन हमारे राजस्थान के बहुत ही मेरिटोरियस और आप कह सकते हैं माटी के लाल या son of the soil retired IAS अधिकारी डॉक्टर ललित के पंवार को इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई। और डॉक्टर ललित के पंवार के साथ में गृह, फाइनेंस, रूरल डेवलपमेंट और रेवेन्यू, इन विभागों के अधिकारियों को भी साथ लगाया गया और एक कमेटी गठित की गई। डॉक्टर ललित के पंवार की अध्यक्षता में गठित इस कमेटी का काम था कि दो माह के भीतर पहले जो डॉक्टर राम लुभाया की कमेटी ने प्रस्ताव दिए थे उन प्रस्तावों की समीक्षा करे और अपने सुझाव दे, ताकि मंत्रिमंडलीय उपसमिति इस पे अंतिम निर्णय ले सके और फिर मंत्रिमंडलीय उपसमिति की जो सिफारिश होगी उसका निर्णय कैबिनेट में कराया जा सके। आज के कीनोट कार्यक्रम में खुद डॉक्टर ललित के पंवार हमारे साथ मौजूद हैं। पंवार साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
थैंक यू, नमस्कार।
आमतौर पे हम कीनोट कार्यक्रम में जो भी हमारे अतिथि आते हैं उनसे उनके प्रारंभिक जीवन के बारे में या और उनकी जो उपलब्धियां हैं उसके बारे में बात करते हैं, लेकिन ये विषय इतना महत्वपूर्ण है, मैं सोचता हूँ पहले हम सीधा इन्हीं जो जिलों के गठन पुनर्गठन और संभागों के गठन पुनर्गठन के बारे में बातचीत है उसको कर लेते हैं। तो पंवार साहब, आपको जब ये विशेषज्ञ समिति का चेयरमैन बनाया गया तो क्या मैंडेट आपको दिया गया था, क्या आपसे अपेक्षा की गई थी कि आप क्या जांच करेंगे या क्या समीक्षा करेंगे?
मुख्य रूप से जो हमें मैंडेट दिया गया कमेटी का, उसमें था क्षेत्राधिकार, जिलों का क्षेत्राधिकार, प्रशासनिक सुविधा, वित्तीय संसाधन और एक आम नागरिक का जिला मुख्यालय पे एक्सेस। ये चार मेन पैरामीटर्स थे जिन पे हमारी कमेटी ने इसको परीक्षण किया।
तो।